सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं class twelfth mathematics R D Sharma का चैप्टर है Differential Equation, उसकी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, अब चूंकि एक वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस नहीं किए जा सकते, इसलिए हम छोटे-छोटे दो तीन दिन क्वेश्चन करके अपलोड कर रहे हैं, जिससे कि आपको पढ़ने में भी आसानी रहे और आपको टाइम भी किल करना कहते हैं ना, आपको उसको किल भी ना हो आपका टाइम। ठीक है, देखते हैं कौन सी एक्सरसाइज है, कौन सा क्वेश्चन है, आप इंजॉय करिए, हम आगे बढ़ते हैं। ओके, देखिए देखिए फिफ्टींथ क्वेश्चन कह क्या रहा है, cos x dy by dx minus cos two x is equal to cos three x। देखिए क्वेश्चन चाहे जिस फॉर्मेट में लिखा हो, सबसे पहला दिमाग कहाँ जाएगा, वेरिएबल आर सेपरेबल, पहला दिमाग जाएगा वहीं पर। ठीक है, अब वो लिख दें कि सॉल्व दिस होमोजीनियस इक्वेशन, तो आपका दिमाग कहाँ जा रहा है, वेरिएबल सेपरेबल। अरे भैया वो कह रहा है होमोजीनियस ना, तो कहे वहां दिमाग ले जा रहे हो। तो पहले तो dx इसको उधर ले जाओ, तो ये आएगा dy by dx is equal to ये cos three x plus cos two x upon cos x, और dx को हम क्या करेंगे अगले स्टेप में इधर ले जाएंगे, इसको ब्रैकेट में मन चाहे बंद कर दो और इसको इंटीग्रेट का साइन लगा देंगे, ये ऐसे क्रॉस मत लगा देना। अब यहाँ बैठ जाएंगे और दिमाग लगाएंगे कि how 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 it will happen. सोचो भाई, हाउ हाउ। देखो हमने पहले दिमाग एक चीज एक जगह लगाया था, सुनो ध्यान से, सावधान। हमने कहा इसमें cos c plus cos d, भाई हमारा एम है ये इसकी ये कैंसिल हो जाए, यही दिक्कत कर रहा है, क्योंकि cos x का इंटीग्रल क्या होता है, माइनस साइन एक्स, और cos a x का क्या होता है, minus one upon a sine a x, मतलब cos थ्री एक्स का इंटीग्रल हो सकता है, अपान में दिक्कत कर रहा है। तो हमने दिमाग लगाया कि भाई क्या cos c plus cos d लग सकता है, तो अगर cos c plus cos d करेंगे तो two cos c plus d by two, यानी three x plus two x by two यानी एंगल फाइव एक्स बाई टू हो जाएगा, और एक में three x minus two x करोगे तो एक्स बाई टू आ जाएगा, तो दोनों ही एंगल cos x के रिश्तेदार है नहीं, तो इससे कोई मतलब रहेगा नहीं उसका, वो उससे बात ही नहीं करेगा, हम मैं बात नहीं करता हूँ, हमसे तुमसे क्या मतलब, तो यानी वो अप्लाई यहाँ पर नहीं कर सकते। तो अब हमको ब्रेक करना पड़ेगा। cos थ्री एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, four cos cube x minus three cos x. अब ये नहीं आता तो निकालो फिर, अगर नहीं एग्जाम में आ रहा है, सुनो सावधान, तो cos A plus B का फॉर्मूला लगाओगे, इधर देखिए cos A cos B minus sine A sine B, फिर आप थ्री एक्स है ना तो एक एक्स प्लस टू एक्स कर दोगे, फिर cos x plus two x में लगाओगे, फिर cos टू एक्स को ब्रेक कर दोगे, पूरे सिस्टम को cos में ब्रेक करोगे, अपने आप आंसर आ जाएगा। तो cos ए फॉर्मूला क्या है, four cos cube x minus three cos x plus cos two x को क्या करेंगे, two cos square x minus one. जानबूझ के हमने cos square x minus sine square x नहीं लिखा, क्योंकि हमको रिश्तेदार कौन चाहिए, कॉस के टर्म में। और ये कॉस सब इनसे कह दिया भैया जाओ सबके चरणों में बैठ जाओ जा करके, आशीर्वाद ले लो जा करके। हाँ ये अब क्या करें बेचारे, इनका ये एक ही काम है, इनको इसके नीचे बिठा दिया, इसके नीचे बिठा दिया, चूंकि एक ही खानदान के तो बैठ भी गया जा करके, वरना कहेंगे हैं बड़े आए हो, हम तो नहीं बात करेंगे। डी एक्स इसको अलग अलग कर दिया जाए, अलग अलग तो ही है। फोर ये क्या हो जाएगा, cos square x minus three cos square cut जाएगा, plus two cos x minus ये सेक एक्स हो जाएगा। अब बताओ क्या सभी फंक्शंस इंटीग्रेबल हैं? सभी फंक्शंस इंटीग्रेबल हैं? कॉस स्क्वायर एक्स इंटीग्रेबल नहीं है। कॉस स्क्वायर एक्स को इंटीग्रल करने का तरीका क्या होता है? कॉस स्क्वायर एक्स का इंटीग्रल करने का तरीका नहीं, ये ना बताया करो, फार्मूला लगा देंगे, <laughs> फार्मूला लगा देंगे तो सबके लिए अप्लाई हो जाएगा। कोई इंटीग्रल को ये कैसे कहेंगे, बोले फार्मूला लगा देंगे, मेथड लगा देंगे, इंटीग्रेबल कर देंगे। हमने बताया था कि कॉस स्क्वायर एक्स या साइन स्क्वायर एक्स दोनों को इंटीग्रल करने के लिए कॉस टू एक्स में ब्रेक कर दो। तो हम जानते हैं कॉस टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two cos square x minus one. तो इसको लिखेंगे आप cos two x plus one by two, यहाँ ये लिख देंगे इसकी जगह, ठीक है। तो ये हो जाएगा y बराबर इंटीग्रल फोर, इसको क्या लिखेंगे, cos two x plus one by two और माइनस थ्री अकेला। ये फेयर वर्क है। अब आप कहेंगे अगर कॉस टू एक्स का हो रहा था तो आपने वहां पर कॉस टू एक्स को ब्रेक क्यों किया था, अपान में कॉस एक्स था ना, उसको हला-, हट, हटाने के लिए, और plus three cos x plus two cos x plus two cos x minus sec x, ये टू टू जार हो गया। अब देखो ब्रैकेट खोलते जाएंगे, ये टू कॉस टू एक्स का integral one by two sine two x minus ये प्लस का टू आएगा, टू का इंटीग्रल टू एक्स हो जाएगा, ये माइनस का थ्री माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा, प्लस टू कॉस एक्स का साइन एक्स, सेक एक्स का log sec x plus tan x. कोई और फॉर्मूला होता है, क्या होता है, सेक एक्स का इंटीग्रल एक और होता है log tan pi by four plus x by two. Proof आता है वो नहीं, प्रूफ भी आना चाहिए, ऐसा थोड़ी ये नहीं आता है। और प्लस सी, थोड़ा सा इसको सॉल्व कर लो तो y is equal to two cancel हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन टू एक्स और माइनस का x plus two sine x minus का लॉग, अब sec x plus tan x को मॉड एक्स मॉड में लिख दो, plus c, और बाद में आंसर टैली कर लो, आ ही गया होगा। देखो इसको सिक्सटीन क्वेश्चन क्या कह रहा है, under root one minus x power four d y is equal to x d x. सबसे पहला वही है, अलग अलग खानदान वाले अलग अलग हो जाएं, डी वाई बराबर x upon under root one minus x power four d x, integrating both the side. इसका इंटीग्रल तो वाई हो गया, यहाँ पहचानिए क्या लिखा है, इसको कैसे इंटीग्रेट करेंगे आप, इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे? आपको साफ साफ दिख रहा है एक्स को गायब कर दिया जाए और ये वन माइनस एक्स स्क्वायर होता तो one upon under root one minus x square का इंटीग्रल क्या होता है, भूल गए, लॉग नहीं होता, साइन इनवर्स एक्स होता है, लॉग बता रहे हो, साइन इनवर्स एक्स होता है या माइनस कॉज इनवर्स एक्स होता है। Integral one upon under root one minus x square का इंटीग्रल एक तो साइन इनवर्स एक्स होता है या माइनस कॉज इनवर्स एक्स होता है। हम बता इसलिए रहे हैं कि मान लीजिए आप रटे हो का साइन इनवर्स एक्स और कहीं पर मल्टीपल चॉइस आ गया और वो लगा दिया माइनस कॉज इनवर्स एक्स, कभी पढ़ा ही नहीं हमने कि ऐसा होता भी है। संबंधित यहाँ दिख रहा है भाई, संबंध ये है कि आपको जो बत्तीस एक्सरसाइज R.D.Sharma पढ़ाई गई थी वो बत्तीस एक्सरसाइज के सोल्यूशन मालूम होने चाहिए। आपको डिनोमिनेटर में दिख रहा है कि ये एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर का स्क्वायर लिखा हुआ है, यानी जहां पर एक्स होना चाहिए वहां एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है। और मेथड ये बताया गया एक्स की जगह अगर कोई और फंक्शन लिखा होगा तो उसको टी मानेंगे, ठीक है। Let x square is equal to t, इसको differentiation two x d x बराबर डी टी, तो हमारे पास चूंकि एक्स डी एक्स है तो हाफ डी टी हो जाएगा, तो हाफ इंटीग्रल डी टी, मतलब यह संबंध नहीं खोज पा रहे थे तुम। देखो ना किस चीज का होल उसका लिखा हुआ है ये, एक मिनट, ये अगर फाइव भी होता तो हम फाइव बाई टू का स्क्वायर करते, लेकिन फाइव बाई टू को टी मानने पर उसका डिफरेंशिएशन ऊपर प्रेजेंट होना चाहिए था। तो इसका हो गया आपका, ये फेयर वर्क है सब, ये जो ये वाला है जो एज्यूम करेंगे वो पूरा फेयर वर्क होगा। तो जब यहाँ आप लिखेंगे तो y बराबर हाफ, इसका इंटीग्रल क्या होगा, sine inverse t plus c, t का मान रख दो, y is equal to half sine inverse x square plus c, where c is a constant of integration. अगर इसको आप डिफ्रेंशिएट कर दो तो हंड्रेड परसेंट ये आंसर आ जाएगा। तो this is the sixteen question.